आय सी सी ने जो नया ODI का रांकिंग जारी किया बल्लेबाजों के लिए उसमें टीम इंडिया का एक अलग ही दब्दबाद दिख रहा है जthem बता देंकि टीम इंडिया के तीन बल्लेबाज टॉप 10 में हैं जिए जूँस Too बात करेंगे इन तिनों के बारे में और बताा दें क या तीनों चुनावती दे रहे हैं बाबर आजम यहां दोस्तों बता दें कि बाबर आजम भले ही नमबर एक पर लेकिन ज्यादा दिन उनके सर पताज नहीं रहने वाला है क्यों कि टीम मीडिया कई खिलाड़ी इनके पिछे पर दोस्तों बात करेंगे लेटेस्ट रैंकिंग के बारे में लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बर आएं तो हमारा चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें तो बात करें जो आई सिसी ने नया ओडिया रैंकिंग जारी किया है उसमें अभी का परफॉर्मस आप दिखता है कि किस खिलाड़ी के कैसा परफॉर्मस है बाबर आजम भी अच्छा परफॉर्मस किये अभी नेपाल के खिलाब एक सब पचास का पारी खेले थे इसका अलावा बता दे क्रीम इंडिया कोई खिलाड़ी भी बहत्ति पर दरसन किये तो बात करें ओडिया रैंकिंग बल्ले बाजो का तो नंबर एक प आ सकते हैं टीम इंडिया के तरफ से रैंकिंग वाले बल्लेवाज बन चुके है सुबमन की अभी करांट का बात करें वहीं बात करें नंबर 37 डार डूशन यहां दोस्तों यह साथ सब पचहत्तर है इनका रेटिंग डेविड वान जोकी ऐस्टेलिया के और इनका जो रेट सब्सक्राइब दोस्तों आपको क्या सुबमन गिल बावा राजम को पचार पाएंगे रैंकिंग में और सुबमन गिल क्या नंबर वन बल्लेवाज बन पाएंगे तो ओटियाई का हमें कमेंड बॉक्स में कमेंड का जरूर बताएं तब तक लिए मिलते हम आपको अगले विडियो में